बात पे, क्योंकि ऑलरेडी रेलवे बहुत गलत कर चुकी है। रेलवे तो सेंटर का मामला है, छह सालों में क्या लोग रिटायर नहीं हुए होंगे? और ये इसे कहते हैं कि रेलवे में सबसे बड़ी भर्ती आती है। पता है, मैं बताता हूं आपको, जब इससे पहले चुनाव हुआ था 2019 में, तो कोई और मुद्दा सरकार के पास नहीं था चुनाव जीतने का और लोगों का दिल जीतने का, तो बम्पर वैकेंसी निकाल दी। 2018 में निकाली, अब चुनाव आया तो हल्की सी दे दी। उनको लग रहा है इस बार रेलवे की वैकेंसी से ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं पड़ेगा? एमपी में भी कहां पड़ा, कोई वैकेंसी नहीं आई, हम तो चुनाव जीत गए। राजस्थान में भी कहां पड़ा, नहीं पड़ा, कहीं फर्क पड़ ही नहीं रहा। तो सरकार को लग रहा है क्या यार वैकेंसी वैकेंसी निकाल, छोड़ो, कुछ नहीं रखा इन बातों में। लोगों के हाथ में तो खुरपे आ रहे हैं भाई साहब, उसकी तो चिंता करो। तो जितना भी हो सकता है शिक्षकों से भी और बच्चों से भी ये विनती है कि जितना सोशल मीडिया पर ट्विटर कैंपेन कर सकते हैं ताकि सरकार तक, रेल मिनिस्ट्री तक ये बात पहुंचे और रेल मिनिस्ट्री को जगाने का काम करे। ये काम हम लगातार जारी करते रहेंगे। बाकी हमारी टीम भी ट्विटर पे आप देख रहे होगे पूरी तरह एक्टिव है और हम भी लगे हुए हैं कि ऐसा हो, बच्चों के साथ कभी गलत ना हो, क्योंकि ये जो बच्चों के साथ आज गलत हो गई उनको साठ साल तक वो सफर करेंगे। अच्छी शादी नहीं होगी, पत्नी पूरी जिंदगी ताने देती रहेगी, क्या किया था तुमने, उसको तुम बताओगे कम वैकेंसी आएगी तो कहेगी 2018 में तो बहुत ज्यादा आई थी, तो तुमने क्या उखाड़ लिया था। तो पत्नी के ताने भी जिंदगी भर सुनने। फिर बच्चों को दो बार पढ़ने के लिए बोल दोगे बेटा पढ़ ले, तो कहे तुम तो बहुत पढ़ गए हो। तो पूरी जिंदगी नरक बन जाती है अगर आपके पास एक नौकरी नहीं है। बहुत मुश्किल हो जाता है जीना। हर कोई गली मोहल्ले में फूफा चाचा साला सब ताने देके निकल जाते हैं। तो सरकार से विनती है कि उनके दर्द को समझे, क्योंकि आपके तो बच्चे भी नहीं है मैक्सिमम के, तो आपको पता नहीं है कि दर्द क्या होता है कि जब किसी का बच्चा तीस साल बत्तीस साल का हो जाए और उसके पास कोई नौकरी ना हो, पिता की छाती पर दाल धर रहा हो, उसके बाप से पूछिए, उसकी माँ से पूछिए कि उनके दिल पे क्या बीतती है। और प्रॉपर कैलेंडर निकलना चाहिए, जैसे हर चीज का प्रॉपर कैलेंडर निकलता है, इस तारीख को क्या होगा, उस तारीख को क्या होगा, हर एक बात फिक्स होती है। एक तारीख को बजट आएगा, चौबीस मार्च से चुनाव स्टार्ट होंगे, छब्बीस को रिजल्ट आ जाएगा, भाई साहब कहाँ से लड़ेंगे, बहन जी कहाँ से लड़ेंगी, लड़ लड़ के कब तलाक हो जाएगा, ये सब चीजें फिक्स होती हैं। तो फिर सरकार रेलवे हो चाहे यूपी वाले हो, ये एग्जाम का प्रॉपर कैलेंडर क्यों नहीं निकाल सकते? निकालना चाहिए, बिल्कुल निकालना चाहिए। और किसी को अगर मेरी बात खराब लग रही है तो ये सब सच है जो मैं कह रहा हूं, और सच कहना कोई बगावत नहीं है। जो भी सरकार गलत करेगी युवाओं के साथ, हम सबका फर्ज है कि बच्चों के लिए लड़ें। इल्जाम चाहे जो लगा लो, हम सच बोलते रहेंगे। वक्त ही बच्चों को बागी बना रहा है, हालात इन्हें जगा रहा है, क्या करे, मुश्किलें मजबूर कर रही हैं बोलने पे, आवाज उठाने पे। पहले लोग इतनी आवाज नहीं उठा रहे थे ना, 2018 में नहीं उठाई उतनी, लेकिन जब आप लगातार गलत करोगे तो सबकी सहने की क्षमता खत्म होती है।
और फिर बच्चा हर एग्जाम के लिए लड़ाई क्यों करे? बच्चा पढ़ाई करे या रोज आंदोलन करे, ये बताइए। ये तो सरकार की जिम्मेदारी है, सरकार को हमने चुन के भेजा, उसकी जिम्मेदारी है कि वो सही समय पे अपनी इस प्रजा का पूरा ध्यान रखे, जिसको नौकरी दे सकते हैं उसको नौकरी दे। हर आदमी हम उठाए कहते हैं नौकरी की जरूरत क्या, आत्मनिर्भर बनो। अरे हर आदमी आत्मनिर्भर बन जाएगा, मेरी ये समझ में नहीं आती, तो फिर पार्टियां क्यों बन रही हैं? पार्टियों के नाम पे क्यों चुनाव लड़े जा रहे हैं? क्यों आज बीजेपी से टिकट लेने के लिए लोगों को इतनी मशक्कत करनी पड़ रही है? उन सबको भी कहते हैं यार आत्मनिर्भर बनो, अपना अपना लड़ो भाई, हमें कोई मतलब नहीं। वहां तो आप एकजुटता की बात करते हो कि जब तक दो सौ बहत्तर लोग नहीं होंगे तब तक आप पीएम नहीं बन सकते। तो आत्मनिर्भर क्या क्या अकेला पीएम पीएम बन सकता है बिना एमपी के? भाई साहब बताइए। तो वहां आत्मनिर्भरता कहां चली जाती है? आपको भी तो एक टीम की जरूरत है, तो इस सरकारी तंत्र को भी चलाने के लिए एक टीम की जरूरत है, एक टीम ही इसको चला पाएगी। और अगर आप टीम को सही समय पे नौकरी नहीं देंगे, जब उसका दिमाग सड़ जाएगा तब बत्तीस साल की उम्र पे देंगे क्या? चौबीस साल में उसके दिमाग को जिस डायरेक्शन में चाहते हम ढाल सकते थे और सरकार और इस देश के विकास में उसके दिमाग का इस्तेमाल कर सकते थे, वो हमने नहीं किया। हमने तो उसको चार साल पांच साल फ्रस्ट्रेट कर दिया, एक दो साल तो उसको नॉर्मल आने में लगेंगे। तो हर एग्जाम को लड़ाई ना लड़नी पड़े। राजा का भी ये फर्ज है कि वो प्रजा के युवाओं के करियर पे थोड़ी सी चिंता करे। दो हज़ार अठारह में छब्बीस हजार वैकेंसी निकाली और बढ़ा के बाद में वो चौसठ हजार समथिंग कर दी, जिसमें एएलपी टेक्नीशियन सब था। छह साल तक कोई वैकेंसी नहीं निकाली। अब जब वैकेंसी आई तो टेक्नीशियन जीरो है, केवल छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी आई है। आप छह साल तक कोई वैकेंसी नहीं निकालते तो जो युवा तैयारी कर रहा था वो छह साल में बुजुर्ग बन चुका है, हालात उसके और खराब हो चुके हैं। आपके हिसाब से तो वो कंपटीशन से बाहर हो चुका है, तो उसको एज रिलैक्सेशन कौन देगा भाई? ये वैकेंसी तो आपकी हर साल निकालने का फर्ज था ना, वो आप नहीं कर पाए। मुझे ये समझ में नहीं आता कि सरकार का ध्यान इन चीजों पे है क्यों नहीं। सरकार आखिर किन चीजों में फंसी हुई है? क्या सरकार की अपनी खुद की सफलता सफलता है? आज इतने बूढ़े बूढ़े नेता जिनकी उम्र साठ सत्तर साल हो गई है, उनमें जीत का इतना पैशन है, उनको आज अपने कैरियर की इतनी चिंता है कि यार मैं अगला चुनाव ना हार जाऊं, मेरे कैरियर का क्या होगा। और जो लड़का पच्चीस साल की उम्र में अपनी जवानी सुलगा के बैठा है, लाख रुपए की नौकरी में करोड़ों की जवानी सुलगा रहा है, उसके कैरियर की चिंता कौन करेगा बाबूजी? तुम्हारे तो पैर कब्र में लटके हैं, फिर भी तुमको ऐसे आराम चाहिए यार, नए नए कपड़े चाहिए यार, घूमना है भाई को, तो जलवे काटने भाई को। और ये बच्चे, तुम तो उस दौर में भी जिंदगी को जी के निकल चुके हो जैसे भी जीनी थी। तो भाई रेलवे वालों से ये हमारी विनती और रिक्वेस्ट है। वैसे रेलवे सुन भी रही है, जैसा मुझे पता चला कि उन्होंने शिक्षकों को बुलाया भी है बात करने के लिए कि कोरोना भी बीच में आ गया था, इतना गैप भी हुआ है, तो आपकी ये नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि आप एज रिलैक्सेशन दें। लोग तीन साल की डिमांड कर रहे हैं, मैं कहता हूं छह साल है तो छह साल।